कारकसानमत्रों आप देख रहे हैं क्रशी जानकार और मैं हूँ आपका दोस्त कपल लाकलकसानमत्रों आज एक नए टॉपिक के बारे में बात करते हैं दोस्तों यह टॉपिक जो है लसुन का नहीं होने वाला है यह आपको एक नई खेती के बारे में जानकारी दिने वाला है यहां पर भी अंगूर की खेती होती है दोस्तों हां जी हां रियावन के अंदर जहां हम रहेते हैं वहीं पर अंगूर पिछले 26 सालों से लगा जा रहा है और बहुत अच्छी खेती इसकी हो रही है दोस्तों कर रहे हैं तो दोस्तों हम एक सफल किसान का पूरा एक success स्टोरी आपके लिए लेकर आए है तो मिलते हैं अर्विन भी आसे और जानते हैं अंगुर के बारे में सारी जान कर रही है तो चलिए किसान मतरों सब्सक्राइब अभी नाना परपोले और हम लोह करते हैं और मारकेट सो लेकर काले अंगूर जाधा होते इसलिए अमão पिछले 26 साल से यही कहती कर रहेंगे कि जो हम लोग परंपरागत खेती करते हैं उससे हटकर या उसके साथ में हम लोग बागवानी फसले भी लगाएंगे तो यह एक profit का अलग जरिया बन जाता है क्योंकि यहां पर हम लोग एक बार लागत लगाते हैं और यह 10 से 15 साल तक चलता है तो हम लोग तो यही सजेश्ट करेंगे कि आप साथ में इसको भी अंगुर नहीं आपको इसी भी भागवानी फसल लगाई है ताकि आपको प्राफिट थोड़ा डबल मिले अठीड दोनों जो किसान होते हुनकी जनरल टेंडिनसी होती है हर चीज वहां कि लगती है मतलब हर चीज हर चीज हर फ़सल में वह डिपेंड करती है जैसे कि लhuसुन का भाव नहीं है तो ह Homura SLo Supp recommend करता है जैसे अंगुर की खेती, यदि हम लोग इसको हर्वेस्ट कर रहे है, अगर यह हम पंदरा दिन बाद हर्वेस्ट करते तो नासिक का अंगुर चाल हो जाता, तो हमारे अंगुरों को रेक निमिल पाता,चो यहा पे हम लोग मार्केट को समझ के थोड़ा आगे पीछे करेंगे तो ही रेट मिलेंगे हम एक भीड में चलेंगे ना सब के अंगूर आ रहे हम लोग भी लेके जा रहे हैं तो फिर हमारी अंगूर की कोई वेल्यू नहीं है अच्छा दोस्तों अच्छा एक चीज और मतलब यह कितने एकड में अपना पूरा जो सिस्टम हो लगा हुआ है अंगूर कर लेकर अभी जो हमारा जिस फिल्ड में हम लोग खड़े हैं यह एक एकड का प्लाट है और 800 पोदे हम लोगों ने लगा रखे हैं अच्छा एक एक साल में एक बारी आता है दोस्तों यह अभी सीजन है अच्छा और कुछ चाहेंगे किसान मतरोगों की किस प्रकार से इस पेशल अंगूर का ही वीडियो है अंगूर का ही वीडियो अपन डालें गये तो कैसा रहेगा मतलब किसान अगर कोई परामर्स चाहता है को टेक्निकल खेती है आम खेती जो रहती है उसमें आप पोधे लगा देंगे फल ले लेंगे यहां पर भुसरी टेक्निकल चीज़े होती है कटिंग करना पड़ती है साल में दो बार और कटिंग भी टेक्निकल तरीके से की जाती है कुछ हर्मोंस होते हैं जिससे इनके साइस बढ़ती है तो यदि हमारे कोई किसान भाई अंगूर की खेती करना चाहते हैं तो मेरा ये सजेशन है कि आप पेले 6 महिने अंगूर की खेती के उपर स्टेडी करिए थोड़ा सोचे समझे और जिन किसानों ने लगा रखे उन किसानों से मिलिए उसके बाद इस फिल्ड में आईए आप कि गुच्छे देखके अंगूर की खेती कर लेंगे तो दिक्कत आजाएगी आशा सही है क्योंकि है ना बिना अनुभव के आप कोई भी खेती नहीं कर सकते हैं चाहे आप लसुन की ही क्यों बात न गरे हैं जैसे कि हमारे यह लसुन की खेती काफी अच्छी होती है ही हमारे होटी कल्चर क्रॉप में भी होता है और विशेशकर अंगूर की खेती में अच्छा तो अरविन विया अगर में कॉस की बात करूं अगर कि किसान में तरह चाहे क्या इसको एक बिजनस के रूप में सेट अप करें और एक बागबानी वाली फसल में उसके यहां पर जो पॉटफॉल्यो है उसमें अंगूर भी एड करें तो एक एकड़ का क्या खर्चाएगा क्योंकि मैंने यहां पर बहुत सारी चीज़े देखी है यहां पर इंगल भी लगे हुए हैं फिर ओपर यहां यहां पर देख सकते हैं यह वाले वायर भी लगा रखे हैं फिर लगबग 5-6 लाग रुपे का खर्चा आएगा वह भी तीन साल के अंदर आएगा मतलब किस्तों किस्तों में आपको खर्चा करना पड़ेगा छोटे पोदे हैं तो उनको बास की सपोट के आवशकता नहीं पड़ती है पर जैसे ही छोटा सा पोदा बढ़ा होगा च्छे मह पी स्पॉर्ट के लिए यह भीवटाने के लिए मूप बनाने के लिए हम लोगों को वायर लगाना पड़े पर इसके बाद हम लोगों को बरुन लगना पड़ेगी जो फ्रूट लगते हैं इसमें जो फॉर्ट लगते हैं तो हम लोग इसको बचाने के लिए प्रटेक्शन पूरा देना पड़ता है मतलब यहां पर पूरा जैसे अफिम की खेती में से क्रेटी होती ना वैसे यहां पर बहुत सारी चीजों को लेकर काम करना पड़ता है तो अरण भिया यह चार साल पुराना पोदा है मतलब एक बेल इसको मैनेज करें मतलब आपका प्रॉपर तरीके से कटिंग प्रूनिंग होगी आप इसकी चाल और प्रॉपर निकालेंगे तो आप इसको पंदरा साल तक भी ले जा सकते हैं नहीं तो कुछ किसान तो ज्यादा मैं नहीं नहीं बगीचा लगाना पड़ता है तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ एक गुच्छा जो हो मैंने तोड़ा था आप यहाँ पर देख सकते हैं इस गुच्छे में कम से कम वजन होगा मेरे हिसाब से जैसा मैं आपजर कर रहा हूँ कम से कम यह डेड़ किलो के आसपास का गुच्छा होगा क्या इतना वजन इसके अन्दर हैं अप अगुर का साइज देख सकते हैं इसका कलर देख सकते हैं बड़ी शांदार चीजे दोस्तों और दोस्तों यह आसान काम नहीं है मैं सीधे से बता देता हूँ मेरा काम है आपको खेती के बारे में जानकारी देना लगाना न लगाना आपका personal decision है अभ इसको जीरो से नीचे जमीन में गाल करके पूरा लगा रखा है ये कितनी कितनी दूरी पे है अर्विन भिया वहां पर उसने बताया था कि अंगुर के बारे में आप किसानों को बताना शुरू करें बहुत सारे आपको चैनल को डाइवर्सिफाई करने की ज़रूत है क्योंकि केवल गार्लिक के ऊपर चैनल जो है वो थोड़ा कम ग्रो करेगा तो आप मैक्सिम्म कोशिश करें कि नई न महारास्टा डमाँ मज़्राश्टा में गुन होती है जहां पर टो अब अगर आरे खाए होता तो सकत्य और मिट्टी के लिए कुछ आप सेजेशन देंगे मिट्टी का जैसे हम लोग काली मिट्टी में लगा तो यह ब्लेक कॉटन साहिल है तो मिट्टी का ऐसा माइन नहीं रखता है क्योंकि हमारा जो नीचे का जो पदा है जिसे हम रोटी श्टक बोलते हैं वह किसी भी मिट्टी में सेट हो जाता है तो दोस्तों जैसा कि आपने सुना तो देखा जाए तो यह हमारा राजस्तान जो ह घूमना चाहते हैं या फिर अगर आप देखना चाहते हैं तो मतला में भी और कहीं अंगुर हो रहे हैं मतलब में अगर अंगुर की शुरूरात कि जाए तो हमारे टीतरी मथुरी के जो पाटीदाड़ जी है उन लोगों ने शुरूरात करी थी हम लोग तो खेर बाद में तो वहां पे भी काफी अची खेती होती है और वहां पे वाइनरी मतलब हमारी मद्रोधिस के एक महत्र वाइनरी जो पहली वाइनरी वह przyp customized wine परपस के अंगूर की विराइटिए लगी हुई है और काफी अच्छे अस्तर पर तो दोस्तों जैसा कि अर्विन भिया ने बताया वाइन परपस मतलब समझे कि अंगूर से वाइन निकाली जाती है उस वाइन को बनाने के लिए रतलाम जिले के तितरी गाओं में एक फैक्टरी लगी हुई है एक पूरा सटफ है जिससे अंगूर की एक special varieties जो आती है वाइन वाली जिनसे special wine बनती है उनको लगाया जाता है और उनसे wine निकालकर उसको sell की जाती कभी मोका मिलेगा तो आपको वो पूरी फैक्टरी भी हम गुमाएंगे दोस्तों दोस्तों बात करते हैं आखिरकार हमने वीडियो तो बना दिया अब कोई किसानमतर जुनना चाहता है आ अंगुर की खेती को या अधर और वह जो हम लोग की खेती करते हैं तो हम लोगों लोगे जहां पे ट्रेनिंग स्लगार भी रखते बड़ी बड़े बसों में भर की किसान भी आते हैं 40-50 लोग उनके लिए तो फ्री रहता है पर कोई स्पेशल जैसे हमारे पास भी टाइम नहीं रहता है फोन पे भी बहुत सारे कॉल आते हैं तो एक छोटा सामने अपने पास यहां पर रिया बन के अंदर कहा कहां से किसान आया है इवन नेपाल से काफी लोग आई थाइलेंड से लोग स्रीलंका से भी लोग आये तो हम लोग तो काफी टाइम से मतलब आज हमको हाइट्रोपनिक में नोदस साल हो गये और हम लोगे Maghlti Pradesh में पहली बार अपर Bible चालू किया कुछ नई जो बिजनस को लेके आपको एक नई concept को लेके जाएंगे हैं से तो दोस्तों अभी आपको अर्विन भिया का hydroponic वाला जो setup है वो भी मैं आपको गुमा देता हूँ कि आखिरकार वो hydroponic वाला जो setup है वो केसा है अब आपके सामने देख सकते हैं यहाँ पर अंगूर की जो है ताजा harvest होके आई हुई है और यहाँ पर यह carrot के अंदर जो अंगूर जो है खेच से harvest होके जो हैं है उनको यहाँ कर carrot के अंदर भरा गया है और यहाँ पर कुछ इस प्रकार से packaging हो रही है मतलब जो खराब अंगूर है उनको काट कर केची के मादम से अलग से shorting की जा रही है आप देख सकते हैं पूरे अंगूर का size color आप देख सकते हैं बड़ा शांदार है दोस्तों और बहुत अच्छी क्वालिटी के जो अंगूर है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे दोस्तों यह चोटे चोटे बॉक्स भरे जाते हैं इन बॉक्स के अंदर जो है कितना वज़ना आता है अरुन बिया चार किलो की एक packing आती है दोस्तों यह 4 किलो अंगूर है इसके अंदर और इसको पैकिंग करगे अ मार्केट के अंदर सेल करने के लिए बेज़ा जा जाता है कहा जा रहा है यह हमारा मार्का है डीजिया बोस्तों डीजियार का मतलब है धाकड़ ग्रेप स्रियावन और इसके अंदर जो बजन है 1 kg 190 ग्राम के आसपास जो बजन है उस अंगूर के गुच्छे के अंदर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों बहुत बड़ा गुच्छा है बड़े शांदार क्वालिटी के अंगूर है दोस्तों मद्रों अब देख लेते हैं धाकाड हाइडरोपांिक यहां पर आप देख सकते हैं यहां लुद अधर है वाला हीड्रोपानिक वला जो शेट-व्लाक वत आपको दिखा देते हैं हाइड्रोपानिक का मतलब है किसान मतलूं पानी का प्रयोग करके pipe के माधियम से मतलब hydro का उतला होता है पानी और उसको उसके अंदर फसल ग्रोग करने की जो टेक्निक है उसको hydroponic technique कहते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं यह पूरा setup लगा हुआ यह PVC pipe है और PVC pipe के अंदर पानी का उप्योग करके जो है फसल ग्रोग की जारी है आप यहाँ पर देख सकते हैं यह latus है latus जो है चाइना में बहुत ज़्यादा खाया जाता है सलाद में अब तो इंडिया में भी इसका प्रचलन आ गया है तो अर्विन बिया क्या बताना चाहेंगे किसानोगू हाइड्रोपॉनिक टेकनिक के बारे में हाइड्रोपॉनिक मतलब बिना मेट्टी के खेती यह भवीशी की खेती है और कम जगा के अंदर कम पानी का उप्योग करके हम लोग बहुत सारे पोदे लगा सकते है क्या होता है हम लोग पाइक का क्यों करते हैं इसके अदर पानी वह भी न्यूट्रिशन वाला साथ में नेट पोट और इसमें कोकोश पींडाल के इस पोदो को इसमें रख देते हैं अब देखे यह जड़े यह पानी लेती है और यह पोदा ऐसे ग्रोह करता है हां मतलब देखा जाए तो ग्रो तो नॉर्मल ही हो रहा है यह टेक्निक ही अलग है दोस्तों आपको में अंगुर बगेर अभी यहां पर टमाटर आपको दिखा देता हूं कि अधो मैंने बताया कि कहींटे भी ज्रो कर सकते मिठी के आऊशक्ता नियुक। लघवर तो तो यहां पर आप देख सकते हैं टमाटर लगे हुए हैं ऐसे पूरी हवा में यहां पर भी आप देख सकते हैं यह इनके पूदे यहां से हैं और यह पूदे होते हुए यहां पर आ रहे हैं मतला पूरा अब बताए यह एग्रो टूरिजम जैसा आपको लग रहा है या नहीं लग रहा है तो इस हाइड्र पूनिक टीक को अगर आप complete video complete detail के साथ में देखना चाहते हैं तो आप जम के comment करिएगा जम के share करिएगा और जितने ज़ादा इस पर views आएंगे उतने ही ज़ादा हम motivate होंगे आपको hydroponic technique के बारे में पूरी complete जानकारी देने के लिए यहाँ पर आपको अलग-अलग प्रकार के जो है अलग-अलग varieties के फूल यहां पर रगे हुए है बुड़ी शांदार चीज़े दोस्तों और भी मैं आपको यहां पर दिखा हूँ तो अर्विन विया ने इधर बाहर साइड में अपना पूरा एक जांफल का वगीचा भी सेट किया हुआ है वहां पर आपको सीडलेस लेमन देखने को मिलेंगे और साथ में आपको महां पर विये नार जांफल देखने को मिलेंगे बहुत सारी ऐसी चीज़े है जो आपको अर्विया के सेटप पर आपको देखने को मिल जाएगी तो यह बड़ा शांदार सेटप है दोस्तों अगर आप इसके बारे म जाइकसान धन्यवाद